नमस्कार, मैं Arpit Suman, Assistant Professor, Mahila college Chaibasa. आज मैं B.Ed सेमेस्टर फोर के छात्रों के लिए जो टॉपिक लेके आई हूँ वो paper-8B के यूनिट थ्री से है, राज्य में अध्यापक शिक्षा part one, teacher education in the state. यह टॉपिक आप लोगों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि आप सब इसका ही एक हिस्सा हो। B.Ed कोर्स अध्यापक शिक्षा के अंतर्गत ही आता है और आप सबों को इस बात की जानकारी होनी चाहिए कि अध्यापक शिक्षा क्या है, Teacher Education क्या है और इसकी व्यवस्थाएं कैसी हैं। अध्यापक शिक्षा, Teacher Education. पहले अध्यापक शिक्षा को अध्यापक प्रशिक्षण कहते थे। अध्यापक प्रशिक्षण शब्द के संकुचित व सीमित अर्थ के कारण अब अध्यापक शिक्षा जैसे व्यापक शब्द का प्रयोग किया जाता है। यहाँ पर यह बताया जा रहा है कि अध्यापक शिक्षा, Teacher Education को पहले अध्यापक प्रशिक्षण, टीचर ट्रेनिंग कहा जाता था, लेकिन टीचर्स ट्रेनिंग शब्द जो है वह नैरो और लिमिटेड है। इस कारण से अब अध्यापक शिक्षा, Teacher Education शब्द का प्रयोग किया जाने लगा है, क्योंकि जो Teacher Education है वो कॉम्प्रिहेंसिव है, इसका क्षेत्र बड़ा है, व्यापक है। अध्यापक शिक्षा से अभिप्राय भावी सेवारत अध्यापकों के सर्वांगीण विकास से है। Teacher Education का मतलब होता है कि जो भविष्य में शिक्षक होंगे, जैसे आप अभी B.Ed कोर्स कर रहे हो, आप भावी शिक्षक हो, तो उनके सर्वांगीण विकास से है। यहाँ पर हम इस तरह से समझ सकते हैं कि जो Teacher Education है वो आप सबों के सर्वांगीण विकास से संबंधित है। प्राचीन काल में अध्यापक योग्यता को एक जन्मजात प्रकृति प्रदत्त योग्यता स्वीकार किया जाता था। उस समय की मान्यता थी कि अध्यापक बनने वाला व्यक्ति जन्म से ही अध्यापन संबंधी प्रतिभा से संपन्न होता है। प्राचीन काल में यह माना जाता था कि जो अध्यापक योग्यता है, टीचिंग एबिलिटी है, वह जन्मजात होती है। और यह भी मान्यता थी कि जो व्यक्ति टीचर बनता है वह जन्म से ही अध्यापन संबंधी प्रतिभा यानी टीचिंग रिलेटेड, अ, उसकी जो प्रतिभा है वह होती है। उसे किसी भी प्रकार के औपचारिक व अनौपचारिक प्रशिक्षण की आवश्यकता नहीं होती। इसके साथ यह भी कहा जाता था कि किसी प्रकार के प्रशिक्षण को देकर अच्छे अध्यापक तैयार करना संभव नहीं है। प्राचीन काल की यह मान्यता थी कि बाय बर्थ टीचर एबिलिटी आती है और उसे किसी भी तरह की औपचारिक अनौपचारिक प्रशिक्षण की ज़रूरत नहीं है, यानी फॉर्मल इनफॉर्मल ट्रेनिंग लेने की ज़रूरत नहीं है। और ये कहा जाता था कि ट्रेनिंग को देकर अच्छे अध्यापक तैयार करना संभव नहीं है। ट्रेनिंग लेकर के कोई भी टीचर अच्छा नहीं हो सकता है। जो टीचर होगा वह बाय बर्थ, जन्म से ही उसमें टीचर के गुण होंगे, अर्थात अध्यापक पैदा होते हैं ना कि तैयार किए जाते हैं। प्राचीन काल की यह मान्यता थी कि जो टीचर होते हैं वो टीचर एबिलिटीज़ को लेकर के पैदा होते हैं, ना कि ट्रेनिंग लेने के बाद उन्हें तैयार किया जाता है। तो इस तरह से हमने देखा कि प्राचीन काल में अध्यापक योग्यता को लेकर के कैसी मान्यता थी। इसलिए कहा गया था कि जो अध्यापक प्रशिक्षण है वो नैरो है, लिमिटेड है, जिसे मैंने आप लोगों को फर्स्ट स्लाइड में बताया था। इसलिए अध्यापक प्रशिक्षण के स्थान पर अध्यापक शिक्षक शब्द का प्रयोग किया जाने लगा, जो कि व्यापक शब्द के रूप में है। परंतु 19वीं तथा 20वीं शताब्दी के पूर्वार्ध में विश्व के लगभग सभी देशों में अध्यापक के जन्मजात होने संबंधी मान्यता का खंडन किया जाने लगा तथा धीरे-धीरे सभी देशों में स्वीकार किया जाने लगा कि प्रशिक्षण देकर श्रेष्ठ व सुयोग्य अध्यापक तैयार किए जा सकते हैं। यहाँ यह बताया जा रहा है कि 19वीं तथा 20वीं शताब्दी के पूर्वार्ध में विश्व के लगभग सभी देशों ने जो यह मान्यता थी कि जो अध्यापक होते हैं उनमें अध्यापक गुण यानी टीचर का जो गुण है वो जन्मजात होता है, इस बात का खंडन करने लगे, इस मान्यता का खंडन करने लगे तथा सभी देशों ने धीरे-धीरे इस बात को स्वीकार किया कि ट्रेनिंग के द्वारा ही श्रेष्ठ और सुयोग्य शिक्षक टीचर तैयार किए जा सकते हैं। प्रशिक्षित अध्यापक कक्षा शिक्षण को रोचक, जीवंत एवं प्रभावशाली बनाने में समर्थ होता है। जो टीचर ट्रेंड होते हैं वही क्लासरूम टीचिंग को इंटरेस्टिंग, लाइव और इफेक्टिव बना सकते हैं। आप लोग इसे अच्छी तरह से समझ सकते हो क्योंकि आप लोग भी टीचर्स ट्रेनिंग ले रहे हो, तो आप लोगों को यहाँ पर बताया जाता है कि किस तरह से आप अपने क्लासरूम टीचिंग को रोचक, जीवंत और प्रभावशाली बना सकते हो, कैसे अपने टीचिंग को इफेक्टिव बना सकते हो। वह मनोवैज्ञानिक शिक्षण विधियों तथा शैक्षिक तकनीकी का प्रयोग करके अपने छात्रों को सहजता, सरलता व सुगमता से अस्थायी ज्ञान प्रदान कर सकता है। आप सब इस बात को बहुत अच्छे से समझ सकते हो क्योंकि आप लोग अभी टीचर्स ट्रेनिंग कर रहे हो, आप लोगों को छात्रों के मनोविज्ञान का ज्ञान है, चाइल्ड साइकोलॉजी का ज्ञान है, जिसके तहत आप अपने टीचिंग मेथड्स, टीचिंग स्ट्रेटजी का प्रयोग करके छात्रों को बहुत ही ईजी वे में, बहुत ही सरलता से, सुगमता से स्थायी ज्ञान प्रदान कर सकते हो। तो यहाँ पर इस स्लाइड में यह बताया जा रहा है कि पहले ऐसा माना जाता था कि टीचर जन्मजात होते हैं, जो उनमें टीचिंग क्वालिटीज़ होती है, जन्मजात होती है, लेकिन इस मान्यता का खंडन कर दिया गया और बाद में ट्रेनिंग को बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण माना गया और ये कहा गया कि जो ट्रेंड टीचर होते हैं वही बच्चों में सरलता, सहजता और सुगमता के साथ अस्थायी ज्ञान प्रदान करते हैं। सामान्य शिक्षा के स्तर के अनुरूप अध्यापक शिक्षा के भाग। अब हम देखेंगे कि Teacher Education के कौन-कौन से भाग हैं, जिसमें सबसे पहला है पूर्व प्राथमिक स्तर के अध्यापकों की शिक्षा, pre primary level. Pre primary level यानी कि एलकेजी से क्लास फाइव तक, और मॉन्टेसरी टीचर्स ट्रेनिंग जो होता है वो इसी प्री प्राइमरी लेवल के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट है प्राथमिक स्तर के अध्यापकों की शिक्षा, प्राइमरी लेवल। प्राइमरी लेवल आप जानते हो, प्राइमरी स्कूल जो होता है क्लास वन टू फाइव, तो जो प्राइमरी लेवल के Teacher Education के भाग होते हैं, उसके पार्ट होते हैं, वो क्लास वन टू फाइव के टीचर बनते हैं। नेक्स्ट है माध्यमिक तथा उच्च माध्यमिक स्तर के अध्यापकों की शिक्षा, secondary and higher secondary level, जिसमें आप अभी B.Ed कोर्स कर रहे हो तो आप लोग secondary and higher secondary level के टीचर बनोगे, यानी कि हाई स्कूल और प्लस टू लेवल की जो टीचर्स की वैकेंसी आएगी तो आप उसमें डाल सकते हो और इस लेवल के टीचर बन सकते हो। फिर है अध्यापक शिक्षा में स्नातकोत्तर एवं अनुसंधान। स्नातकोत्तर यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन, जिसे हम कह सकते हैं कि एमएड, मास्टर ऑफ एजुकेशन, ये इसके अंतर्गत आते हैं जो B.Ed कॉलेजेस में पढ़ाते हैं, एवं अनुसंधान यानी कि रिसर्च वर्क करना। तो इस तरह से हमने यह देखा कि सामान्य शिक्षा के स्तर के अनुरूप अध्यापक शिक्षा के कौन-कौन से भाग हैं और आप लोगों ने जाना कि आप सेकेंडरी लेवल के अंदर आते हो। अध्यापक शिक्षा के साधनों का विभाजन। अध्यापक शिक्षा के साधन को दो भागों में विभाजित किया गया है, यानी Teacher Education के एजेंसीज को दो भागों में बांटा गया है। सबसे पहले है राष्ट्रीय स्तर, नेशनल लेवल, और दूसरा है राज्य स्तर, स्टेट लेवल। तो आगे हम देखेंगे कि नेशनल लेवल और स्टेट लेवल में कौन-कौन से एजेंसीज आते हैं। आपके सिलेबस में है Teacher Education in the State, राज्य में अध्यापक शिक्षा। लेकिन मैंने आप लोगों को राष्ट्रीय स्तर के जो अध्यापक शिक्षा के साधन हैं उसके बारे में बताना चाहा है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी आते हैं। और ये जो साधन है, प्रत्येक साधन की अपनी विशेषताएँ हैं, कार्य क्षेत्र हैं, लिमिटेशंस हैं, जिसे एक वीडियो में कभी भी नहीं दिखाया जा सकता है। तो इसमें मैंने सिर्फ संक्षेप में इसके फुल फॉर्म को आप लोगों के सामने बताना चाहा है, जिसमें सबसे पहले है यूजीसी, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग।
NIEPA, National Institutes of Education and Planning Administration, राष्ट्रीय शैक्षिक योजना एवं प्रशासन विश्वविद्यालय। देखिए यहाँ पर नीपा है, इसकी spelling N I E P A है। एक न्यूपा होती है जिसकी स्पेलिंग होती है N U E P A, वो इससे अलग है, तो इसमें आप लोग कंफ्यूज नहीं होंगे। नेक्स्ट है N C E R T, National Council of Educational Research and Training, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद। फिर आता है N C T E, National Council for Teacher Education, राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद। और यही N C T E B Ed course, M Ed course और टीचर्स ट्रेनिंग को एफिलिएशन देती है। राष्ट्रीय स्तर पर अध्यापक शिक्षा के साधन के क्रम को आगे बढ़ाते हुए जो अगला साधन है वह है I C S S R, Indian Council of Social Science and Research, भारतीय सामाजिक विज्ञान अनुसंधान परिषद। फिर है NAAC, N A A C, National Assessment and Accreditation Council, राष्ट्रीय मूल्यांकन एवं प्रत्यायन परिषद। R C I, Rehabilitation Council of India, भारतीय पुनर्वास परिषद। पिछले स्लाइड में हमने देखा कि राष्ट्रीय स्तर पर अध्यापक शिक्षा के कौन-कौन साधन हैं। अब हम देखेंगे कि राज्य स्तर पर अध्यापक शिक्षा के साधन कौन-कौन से हैं। पहला है S B T E, State Board of Teacher Education, राज्य अध्यापक शिक्षा बोर्ड। फिर है D I E T, DIET, District Institutes for Education and Training, जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान, यह प्रत्येक जिला में होता है। U D E, University Department of Education, विश्वविद्यालय शिक्षा विभाग। फिर आता है C T E C, Continuous Teacher Education Centre, सतत अध्यापक शिक्षा केंद्र। आज हम सिर्फ इसके फुल फॉर्म को देख रहे हैं, अगले वीडियो में हम इसके कार्य प्रणाली को देखेंगे। राज्य में अध्यापक शिक्षा के साधन के क्रम को आगे बढ़ाते हुए जो अगला साधन है वह है D T E, Distance Teacher Education, दूरवर्ती अध्यापक शिक्षा। S T E, Summer Teacher Education, ग्रीष्मकालीन शिक्षा संस्थान। C T E, College of Teacher Education, शिक्षा महाविद्यालय। तो आज हमने देखा कि अध्यापक शिक्षा के राष्ट्रीय, नेशनल और राज्य स्तर, स्टेट लेवल पर कौन-कौन से साधन हैं और उनके फुल फॉर्म को जाना, उनके पूरा नाम को जाना, क्योंकि एक वीडियो में इन सब के कार्यों को बता पाना मुश्किल है। और आपके सिलेबस में है Teacher Education in the State, राज्य में अध्यापक शिक्षा, तो इसे हम लोग अगले वीडियो में विस्तार से देखेंगे, डिटेल से देखेंगे। तो आज के लिए इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आज जो कुछ भी बताया गया आप लोग उसे अच्छे से समझ गए होंगे। तो अब आप लोगों से इजाज़त लेना चाहूँगी। Thank you, धन्यवाद।